इतनी खुशी इतनी खुशी इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं।
हेलो दोस्तों, मैं अंकित, आपका दोस्त और होस्ट। आज की वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो आज हम Match Highlights और Review देखने वाले हैं Match 29 Sunrisers Hyderabad vs Chennai Super King match की। चेन्नई के लिए ये मस्ट विन मैच था और हैदराबाद के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट। तो चलो इस मैच के Highlights और Review देखते हैं और जानते हैं चेन्नई फैंस के खुशी का राज। लेकिन उसके पहले खुशी खुशी बंडा मेरा इंट्रो चला दे। Dhoni ने टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का डिसीजन लिया। चेन्नई और हैदराबाद दोनों के टीम में एक एक चेंज था। चेन्नई ने चावला को खिलाया जगदीशन की जगह, वहीं हैदराबाद ने नदीम को चांस दिया अभिषेक शर्मा की जगह। चेन्नई की ओपनिंग पर भी अलग थी। डुप्लेसी के साथ सैम कुरन आ गए बैटिंग करने।
बैटिंग करूँ प्लीज? हाँ थैंक यू.
Are you sure?
अरे फर्स्ट क्लास, आप टेंशन मत लो।
कुरन काफ़ी अच्छे टच में थे, लेकिन आज डुप्लेसी का दिन नहीं था। डुप्लेसी पहले ही बॉल पे आउट हो गए संदीप शर्मा के। चेन्नई टेन फॉर वन। कुरन अच्छे फॉर्म में थे, एक चौका और एक छक्का लगा दिया खलील को, लेकिन अगले ही ओवर में संदीप शर्मा ने कुरन का आउट कर लिया। अब बैटिंग कर रहे थे रायडू और वैटसन। दोनों ही बैट्समैन स्ट्राइक रोटेट और सिंगल अच्छी तरह ले रहे थे, लेकिन बाउंड्रीज कम मार रहे थे। हैदराबाद ने चेन्नई का रन रेट कंट्रोल कर लिया। रायडू और वैटसन सेट हो गए थे और ठान लिया अभी स्कोर बढ़ाना है। रायडू ने आगे आते हुए नदीम को एक छक्का लगा दिया, वहीं वैटसन ने स्लॉग करते हुए रशीद को एक सिक्स मार दिया। दोनों ने डिसाइड किया कि अब रन रेट बढ़ाना है और रशीद को पहले वैटसन ने एक सिक्स मार दिया और फिर रायडू ने छक्का लगा दिया।
क्या हो क्या रहा है ये समझ नहीं आ रहा मतलब।
दोनों ही बैट्समैन की पार्टनरशिप काफ़ी बढ़िया जा रही थी, लेकिन रायडू ने खलील का फुल टॉस लॉन्ग ऑफ के हाथ में मार दिया और आउट हो गए। वहीं अगले ही ओवर में वैटसन ने नटराजन का फुल टॉस लॉन्ग ऑफ में मार दिया और वो भी आउट हो गए।
देजा चू कहते हैं।
देजा चू नहीं बे, देजा वू।
C S K one twenty for four. अब बैटिंग कर रहे थे Dhoni और जडेजा। Dhoni ने बैक टू बैक नटराजन को दो फोर मार दिए और ऐसे लग रहा था कि Dhoni अपने पुराने अवतार में आ गए।
I'm back.
Jadeja भी कहाँ पीछे थे, जडेजा ने भी नटराजन को चौका लगा दिया और फिर Dhoni ने हेलीकॉप्टर शॉट मारते हुए नटराजन को सिक्स मार दिया, लेकिन उसी ओवर में Dhoni नटराजन को आउट हो गए। फिर खलील ने ब्रावो को जीरो पे आउट कर लिया।
ठीक है भाई, मैं चलता।
जडेजा ने काफ़ी बढ़िया पारी खेलते हुए चेन्नई का स्कोर 167 तक पहुंचा दिया और हैदराबाद के लिए 168 का टारगेट रखा। तो चलो अब देखते हैं हैदराबाद 168 रन कर पाता है या नहीं। हैदराबाद को अपने ओपनर से एक अच्छी शुरुआत की ज़रूरत थी। चेन्नई के लिए बॉलिंग करने आ गए सैम कुरन।
तू मेरा
वार्नर काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे और कुरन ने वार्नर का विकेट ले लिया। समझ में नहीं आ रहा वार्नर इतना स्ट्रगल कर रहे हैं, फिर भी हैदराबाद के लीडिंग रन स्कोरर वो है और IPL के टॉप फाइव रन गेटर्स में भी है।
पता नहीं ऑटोमेटिकली आगे कैसे आ जाता।
एक झटका लगा था और हैदराबाद उभर ही रहा था कि एक और झटका लग गया। मनीष पांडे रन आउट हो गए। काफ़ी बढ़िया फील्डिंग की ब्रावो ने। हैदराबाद 27 फॉर 2। ब्रेस्टो काफ़ी अच्छे फॉर्म में थे और दो चौके लगा दिए चहर और कुरन को। ब्रेस्टो का साथ देने विलियमसन आ गए और दोनों ही स्कोर को आगे बढ़ाने लगे। दोनों ही बैट्समैन सिंगल और डबल्स ले रहे थे, लेकिन बाउंड्री स्कोर नहीं कर पा रहे थे। हैदराबाद ने 9 ओवर में 57 रन बना लिए और 11 ओवर में 111 रन की जरूरत थी। फिर बॉलिंग अटैक में आ गए जडेजा और आते ही ब्रेस्टो का विकेट ले लिया। अब सारी उम्मीद विलियमसन पे थी कि वो हैदराबाद की नैया पार लगा देंगे। रिक्वायर्ड रन रेट बढ़ रहा था तो विलियमसन ने ब्रावो को 2-3 चौके लगा दिए। करण शर्मा ने प्रियम गार्ग को आउट कर लिया और हैदराबाद का स्कोर हो गया 99 फॉर 4। अब विलियमसन अकेले आखिरी उम्मीद थे। हैदराबाद को 4 ओवर में 60 रन की जरूरत थी। विजय शंकर बैटिंग को आए थे और आते ही ब्रावो को एक छक्का लगा दिया, लेकिन वो भी ब्रावो को अपना विकेट दे बैठे। विलियमसन ने अपनी 50 पूरे कर लिए, लेकिन रिक्वायर्ड रन रेट के चलते वो भी अपना विकेट दे बैठे। काफ़ी बढ़िया पारी खेली विलियमसन ने। रशीद ने आखिरी में आके चौके और छक्के लगाए, लेकिन हैदराबाद को 2 ओवर में 27 रन की ज़रूरत थी और ये टास्क काफ़ी बड़ा था। रशीद भी आउट हो गए। ब्रावो ने फिर काफ़ी बढ़िया लास्ट ओवर डाल दिया और चेन्नई 20 रन से ये मैच आसानी से जीत गया। इस मैच का रिव्यू का देखें तो चेन्नई के लिए काफ़ी बढ़िया बैटिंग की वैटसन और रायडू ने। इन दोनों की पार्टनरशिप काफ़ी बढ़िया थी। वही काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया कुरन ने स्टार्टिंग में और एंड में काफ़ी अच्छा एक्सेलरेट किया धोनी और जडेजा ने, जिसकी वजह से चेन्नई एक अच्छा टोटल रख पाया हैदराबाद के सामने। वही अगर बॉलिंग की बात करें तो चेन्नई के सभी बॉलर्स ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, स्पेशली स्पिनर्स जडेजा और करण ने काफ़ी बढ़िया बॉलिंग डाली और विकेट्स भी लिए और काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया उनके फास्ट बॉलर्स ने। अगर हैदराबाद का देखें तो हैदराबाद के लिए काफ़ी अच्छी पारी के लिए विलियमसन ने, वो अकेले थे जो एंड तक टिके रहे। प्रेस्टो ने साथ दिया विलियमसन का, लेकिन वो भी जल्दी आउट हो गए। बॉलिंग में देखें तो संदीप शर्मा ने काफ़ी बढ़िया बॉलिंग डाली और क्रूशियल विकेट्स लिए। हैदराबाद के अगर प्रॉब्लम की बात करें तो वो उनकी मेन बैटिंग लाइनअप है। उनके टॉप बैट्समैन परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। वार्नर और मनीष पांडे काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं। वहीं उनकी मिडल ऑर्डर काफ़ी इनएक्सपीरियंस और वीक लग रही है। उनके एक और इशू जो हुआ वो है उनके मेन बॉलर रशीद का विकेट ना लेना। But again Hyderabad really has to think about the batting and the batting order.
सो दोस्तों, ये था match review and highlights of Sunrisers Hyderabad versus Chennai Super King के मैच का। चेन्नई ने ये मैच जीत के क्रूशियल दो पॉइंट्स ले लिए हैं और सातवें पोजीशन से छठे पोजीशन पे जंप कर लिया पॉइंट्स टेबल में। वही हैदराबाद फिफ्थ पोजीशन पे। Guys thank you so much ये वीडियो देखने के लिए और बहुत बहुत शुक्रिया। अगर अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा और चैनल को सपोर्ट कीजिए by subscribing it, because we are going to come with lot of IPL videos और lot of IPL match reviews. This is Ankit signing off.